हेलो दोस्तो कैसे हैं आप स्वागत है आपका हमारे चैनल घरेलू टिप्स और ट्रिक्स में दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही कमाल के 10 बैस्ट टिप्स और ट्रिक्स लाई हूँ जो की बहुत ही यूनिक है जो आपके समय और पैसे दोनों की बचत क तो चलिए वीडियो को देखते हैं टेप समबर वन जी हां दोस्तों ठंडी का मौसम आ गया है और ठंडी का मौसम हमें बहुत अच्छा भी लगता है और इस मौसम में ना सब चीजे ड्राय होने लगती हैं चाहे वो हमारी इसकीन हो या फिर ऑईल जैसे की नारियर का तेल अक नहीं पाते खासकर ये दिक्कत हमें ठंडी के मौसम में आती है अक्सर इस ताइप के डिब्बे में हमें बहुत दिक्कत होती है क्योंकि ठंडी के दिनों में ये जम जाती है और इसे हमें निकालते नहीं बनता तो इसे पिगलाने के लिए मैं बताती हूँ आपको एक असा इस ओयल के डिब्बे को आप इस पानी वाले बर्तन में डाल दे जी हां बिल्कुल ऐसे जिससे आपकी ओयल जो जम गई है वो पिखल जाएगी बिल्कुल दो मिनट में अच्छे से पिखल कर ये तयार हो जाएगी फिर आप उस ओयल को यूज कर पाएंगे और इससे आपके ब पिखल जाएंगे लेकिन इससे आपको टाइम बहुत ज्यादा लगता है क्योंकि दिन भर इसे प्लिक लाने के लिए धूप में छोड़ना पड़ेगा तो इससे हमें समय बहुत ज्यादा लग जाता है इसलिए ठंडी के मौसम में आप इस टिक का यूज जरूर करे और मु इस चीनी के प्लेट को स्टेंड में रखते हैं तो ये अच्छे से सेफ रहती हैं अगर आपके पास स्टेंड की जगा नहीं है आपके पास स्टेंड ही नहीं है आप इसे किसी box या किसी दराज में रखते हैं, है ना? और ये धेड सारी हो तो उसे रखने में दिक्कत होती है, ये आपस में टकराने की वज़़ से इसमें इसक्राय चाजाती है, जिससे हमारी सारी चीनी की बरतन खराब हो जाती है, देखा होगा इसमें निशान बन जाते ह तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए, जिससे हमारी प्लेटे सही रहे, तो आप इस टाइप के ये फॉम वाले पेपर का यूज करें, इसे आप बहुत ही अच्छे से यूज कर सकते हैं, अपने सभी प्लेटों को सेफ रखने के लिए, या आपके पास ऐसे फॉम पेपर नही हैं, तो आप सिंपल न्यूस पेपर का भी यूज कर सकते हैं, ये मुझे न्यू कपडों के पैकिंग में मिले थे, जिसे मैंने इस तरह से यूज किया है, इसे आप कैंची से काट ले और सभी प्लेटों के बीज बीच में रख दे, जिससे आपकी छोटी बड़ी जिस भी चीनी की प्लेट होगी, वो कभी भी खराब नहीं होगी, उसमें कभी भी कोई स्क्रेच नहीं आएगा, अक्सर आपने देखा होगा कि दुकान में भी इसी तरह पेपर को प्लेट के बीच बीच में रखते हैं, जिससे उनकी प्लेटे कभी भी खराब नहीं होती, ये हमारे घरों में आते ही खराब होने लगती है क्योंकि हम इसे समहाल कर नहीं रखते या आपके पास कोई कवर है तो आप उसे भी कट करके यूज कर सकते हैं इसे रखने के लिए सभी चीनी के बरतनों में बीज बीच में इसे डाल दे फिर आप इसे किसी भी कवर में रखे, दराज में रखे या फिर किसी बकेट में रखे ये खराब नहीं होगी और हमारी प्लेटे बिलकुल नई की तरह बनी रहेगी हैना बहुत ही यूनिक एन बढ़िया तरीका अगर आपको ये अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो जरूर करे टिप्स नमबर थ्री दोस्तो ये टिप्स ना आपको बहुत ही पसंद आने वाली है क्योंकि आज नीबू से हम बहुत ही कमाल की क्लीनिंग करने वाले हैं जी हाँ मैं यहाँ पे इन नाइफ को साफ करने वाली हूँ दोस्तो अगर आपके पास नीबू नहीं है तो आप उसके छिलके का भी यूज कर सकते हैं अच्छे से इसे फेकने से पहले इस वीडियो को जरूर देख लेना ये टिप्स आपको बहुत कामाने वाली है जितने भी हमारी पास नाइफ है चाकू आलू छिल्ली लाइटर उन सभी को नीबू और इस बेकिंग सोडा की मदद से हम बहुत ही कमाल की क्लीनिंग कर सकते हैं इस नीबू और बेकिंग सोडा की मदद से हम बहुत ही कमाल की क्लीनिंग कर सकते हैं डेली कीचण में इसका यूज होता है तो ये बहुत गंदे हो जाते हैं और हम इसे कितना ही अच्छे से साफ करते हैं लेकिन ये ठीक से साफ नहीं हो पाते कितनी भी इसे आप साबून से माजते हैं लेकिन जो इसके germs है वो अच्छे से cleaning नहीं हो पाते जैसे जो हम आलू छेलनी यूज करते हैं वो अच्छे से साफ नहीं हो पाते इसमें ना कही नगई गंदगी जमा हो जाती है तो आप इस नीबू और baking soda का यूज करके इसे अच्छे से साफ कर सकते हैं और आप देखना कि ये tips आपको बहुत ही पसंद आएगा ये बहुत ही अच्छा result देता है जब भी आपके पास नीबू के छिलके बच जाए तो आप एक बार इसे जरूर यूज करके देखिएगा ये कितने अच्छे से साफ हो जाएंगी मैं हमेशा इस तरह अपने knife को clean करते रहती हूं क्यों है ना कमाल की trick टिप्स नमबर 4 ये tips बलून को लेकर है बड़े हो या फिर किसी की शादी हो हमेश सजाने के लिए धेड़ सारी बलून की जरूरत होती है और इसे use करने के बाद हमारे पास थोड़े बहुत बलून तो बच ही जाते है तो इन्हें हम कैसे रखे कि ये आपस में चिपके नहीं अगर इसे ऐसे ही रख देते हैं तो ये खराब हो जाती है अच्छे से इसे मिला ले बस आप देखेंगे कि आपकी बलून अब आपस में चिपकेंगी नहीं और ये खराब भी नहीं होंगे इसे आप एक डिब्बे में स्टोर करके भी रख सकते हैं मैं अक्सर घर में इसी तरीके से रबर हो या बलून हो इहें स्टोर करके रख लेती हूं टिप संबर 5 बलून को ही लेकर मेरा दूसरा टिप्स है जब भी हमारे हाथों में चोट लग जाए जैसे कभी चाकू से कारते समय उंगलिया कर जाती है या फिर किसी भी कारण वस आपकी उंगलियों में चोट लग जाए तो आपना इस बलून का यूज बहुत ही अच्छे तरीके से कर सकते हैं अपने हाथों को सेव रखने के लिए इसका यूज कर सकते हैं क्योंकि हम बार-बार हाथों को पानी में नहीं भीगाना चाहते अगर इस बलून को हम पहन ले अपने उंगलियों में तो हमारी घाव में पानी भी नहीं जा पाएगी और हमारा काम भी असानी से हो जाएगा हना हमें बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगे ये बहुत ही अच्छा तरीका है अब जो मेरी अगली टिप्स है वो है लशून को लेकर हम लंबे समय तक लशून को कैसे स्टोर करके रखें कि वो खराब ना हो अगर आप भी घर में बहुत ज्यादा मातरा में लशून लाते हैं और चाहते हैं कि ये अच्छे से रहें इन्हें आप बहुत दिनों तक स्टोर करके रख सके तो आप क्या करें कि पहले तो जितने भी खराब वाले लशून हैं उन्हें अलग कर ले और जितने अच्छे वाले लशून हैं उन्हें अलग कर ले उसके बाद आप एक एक कर सभी लशून को अलग-अलग निकाल ले जिससे लशून को हवा भी अच्छे से मिलेगी और ये खराब नहीं होंगे इसे अलग-अलग निकाल लेने से न क्या होता है ये सूकती नहीं है वरना ऐसे रखी-रखी ये एक दूसरे के साथ खराब हो जाती है और बहुत दिनों तक रहने से ये सूक जाती है दोस्तो अगर आप लशून लेते हैं और उसे ऐसे ही सभी लशूनों को एक साथ रख देते हैं तो क्या होता है? ये खराब होने लगती है तो दूसरा भी खराब होने लगता है इसलिए जब भी मार्केट से लसुन लाते हैं तो सबसे पहले उसे छाट कर अलग कर ले बहुत ज्यादा मात्रा में लसुन इस्टोर करने से क्या होता है कि अगर इसका यूज जल्दी नहीं किया तो ये रखी रखी सूख जाती है तो आप एक दम से ज्यादा मात्रा में ना ले लसुन को थोड़ा थोड़ा ही ले जिससे हम इसका अच्छे से यूज कर पाएं और अगर इस तरीकों से आप लसुन को रखते हैं तो आपके लसुन लंबे समय तक सेफ रहेगी ये कभी भी खराब नहीं होंगी उम्मीद करती हूँ आपको ये टिप्स पसंद आई हो टिप्स नमबर सेवन लसुन को ही लेकर मेरी अगली टिप्स है दोस्तो लसुन का यूज तो हम रोज खाना बनाने में करते हैं लेकिन लसुन के छिलकों को हम कूड़ा समझ कर फेक देते हैं आपको जानतर हरानी होगी कि लसुन की ही तरह इसके छिलके भी बहुत फायदे मंद होते हैं लसुन के छिलकों को अगर आप पीस कर अपने पिमपल पर लगाएं या फिर अपने जाईयों पर लगाएं तो वो बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएंगी क्योंकि लसुन के छिलके में antibacterial properties होती है जो pimple को ठीक करने में बहुत ही फायदे मन्त होती है लसुन का छिलका इसलिए आप next time से लसुन के छिलके को फेके नहीं आप इसका use करें अपने health के लिए टिप्स नमबर 8 दोस्तों ये मेरी बहुत ही छोटी सी टिप्स है चस्मा को लेकर जिसे मैं आपसे शेर कर रही हूँ simple चस्मा हो, power वाले चस्मे हो या फिर थोड़े fancy वाले चस्मे हो जिस भी type के आपके पस चस्मा हो देखना उनकी glass बहुत जल्दी खराब हो जाती है क्योंकि इन्हें हम समहाल कर नहीं रख पाते है ना, इन सभी चस्मों को हम सुरक्षित कैसे रखे अब सभी चस्मों के लिए तो हमारे पास छोटे bag नहीं होते कोई cover नहीं होता हमारे पास तब क्या करे जिससे हम इन चस्मों को safe रख सके तो आप क्या करे आपना silver paper जो foil paper होता है उसका use करे मैं आपको करके बताती हूँ आप इसे ऐसे cut कर ले जितना आपको जरूरत है उतना ही ले यह हमें बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए बस थोड़ा सही उसके बाद आप क्या करे इस paper को आप इस glass के सामने ऐसे लगा दे इसे पूरा cover कर ले देखिए इससे हमारी चस्मों को कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा और यह बहुत ही अच्छे से रहेगी यह निकलेगा भी नहीं इसमें कहीं पे भी कोई scratch नहीं पड़ेगी अब चाहे आप इसे अपने बैग में रखे या फिर किसी बॉक्स में रखे जैसे चाहे वैसे रखे यह बिल्कुल भी खराब नहीं होंगे ना इसमें कोई scratch आएगी है ना कमार के tips उम्मीद करती हूँ आपको यह tips पसंद आई हो tips नमबर 9 यह tips ना आपको बहुत पसंद आएगी अक्सर हम लेडिसो को कहीं बाहर जाना होता है और ऐसे में हम nail paint लगाते हैं फिर इस nail paint को सुखाने के लिए 5-10 मिनट तो ऐसे ही लग जाते हैं और जल्द बाजी में हम इतना समय दे नहीं पाते जिससे हमारी nail paint जो है वो खराब हो जाती है तो उस समय आप इसे सुखाने के लिए क्या करें मैं बताती हूँ आपको एक असान सा trick आप एक कटोरी में अच्छा ठंडा पानी ले ले अगर पानी फ्रीज का है तो और भी अच्छा बात है बस इस पानी में आप अपनी उंगलियों को कुछ सेकेंड के लिए डुबा कर रखें हमें बहुत देर तक नहीं रखना है बस कुछ सेकेंड के लिए ही से रखना है फिर देखेगा इसका कमाल आपके nail paint कैसे एकदम बढ़िया से सूख जाएंगे वो बिलकुल भी खराब नहीं होंगे फिर आप कितनी भी जल्डी में हो ये कुछ नहीं होंगे यूज करके देखे अगर ये tips आपको पसंद आए हो तो मुझे एक like तो जरूर करे tips number 10 अब जो मेरी next tips है वो है aluminum file को लेकर tiffin में खाना pack करना है तब इस aluminum file की बहुँँ जरूरत पढ़ती है जिससे की खाना अच्छे से गर्म रहे या जब भी हम कुछ baking करते हैं या किसी बर्तन की shape बनाना चाहते हैं तो इसकी जरूरत पढ़ती ही है जब भी हमें इसे बर्तन या फिर टिफिन के अंदर डालना हूं तो होता ये है कि इसकी side बिल्कुल भी अच्छे से नहीं आती ये file पूरा खराब हो जाता है तो इसे सही तरीके से हम कैसे लगाएं मैं आपको बताती हूँ एक असान सा तरीका जिससे आप इस aluminum file से टिफिन को अच्छे से pack कर सकते हैं या फिर आपको कुछ बनाना हो तो आप इसकी save दे सकते हैं आप इसे उल्टा करके जिस भी बरतन में आपको ये aluminum file लगाना है और इस बरतन या टिफिन की ही size का आप इसे cut कर ले और इसे उल्टा करके इस paper को इसके उपर रग दे और इसे हाथों की मदद से अच्छे से दबा ले आप देखेंगे कि इससे उस टिफिन या फिर आपको जिस भी बरतन में लेना है ये file उसकी safe ले लेगा इसे हलके हाथों से ही दबाए और फिर इसे पलट कर आप इसे इसके अंदर अच्छे से डाल दे आप देखेंगे कि ये बड़ी ही असानी से इसमें आ गई अब आप इसमें अच्छे से अपने बच्चों के टिफिन पैक कर सकते हैं अब आपको इसे यूज करने में कोई परिशानी नहीं होगी है ना कमाल के टिप्स एक बार जरू ट्राइ करें फिर मुझे बताए आपको ये तरीका कैसे लगा तो दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी ये छोटी छोटी टिप्स और ट्रिक प्लीज मुझे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मैं इसी तरीकों के नए नए वीडियो आपके लिए लाते रहूंगी धन्यवाद